नमस्कार सभी प्यारे विद्यार्थियों का हिंदी उत्सव सीरीज में आज की जो श्रृंखला में आपकी वीडियो आई है उस वीडियो में हम लोग सर्वनाम और विशेषण को कंप्लीट करने वाले हैं। पिछले वीडियो में मैंने आप लोगों को देखिए संज्ञा टॉपिक को समझाया था। संज्ञा से संबंधित जो भी थ्योरी हो सकती है वो सभी बातें मैंने आपको बताई थी। संज्ञा पर आप अपनी समझ किस तरीके से बना सकते हैं। आज हम लोग सर्वनाम और विशेषण को जानेंगे कि सर्वनाम और विशेषण क्या है। तो जो टॉपिक हमारा आज का रहने वाला है उस टॉपिक में हम लोग यहां पर आज सबसे पहले सर्वनाम को कंप्लीट करेंगे और फिर सर्वनाम के साथ में ही हम लोग विशेषण टॉपिक को यहां पर सम्मिलित करेंगे। ठीक है, सबसे पहले सर्वनाम की बात करेंगे। किसकी बात करते हैं? सबसे पहले सर्वनाम की बात करते हैं। सर्वनाम होता क्या है, सर्वनाम कहते किसको हैं? तो देखिएगा भाई, यहां पर मैंने बड़े साधारण शब्दों में डेफिनेशन को लिख रखा है। क्या लिखा हुआ है पढ़िएगा कि देखिए, संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाने वाले शब्द। क्या? ऐसे शब्द जो संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाते हैं उन्हीं शब्दों को आप सर्वनाम कहते हैं। ये चीज आपको याद रखना है, ठीक है, कि सर्वनाम की डेफिनेशन क्या बनती है। तो सर्वनाम की डेफिनेशन में आपको बताना है कि ये ऐसे शब्द होते हैं जिनका प्रयोग आप किसके स्थान पर करते हैं, तो जिनका प्रयोग आप संज्ञा के स्थान पर करते हैं। इसके अलावा यहां पर एक चीज देखिएगा, जैसे उदाहरण के लिए मान लीजिए मैं एक कोई व्यक्ति है, कोई लड़का है और उसका नाम मान लीजिए मनीष है, है ना। अब मैं मनीष के बारे में आपको कुछ तथ्य तथ्य बताना चाहता हूं, मनीष के बारे में कुछ मैं चीजें बताना चाहता हूं। तो मैं आपसे कहूं कि मनीष आठ वर्ष का है, मैं आपसे कहूं मनीष लखनऊ में रहता है, मैं आपसे कहूं मनीष दूसरी कक्षा में पढ़ता है, मैं आपसे कहूं मनीष के माता पिता मनीष के माता पिता आगरा के रहने वाले हैं। तो यहां पर अगर मैं हर वाक्य में मनीष शब्द का प्रयोग बार बार कर रहा हूं तो ये बड़ा अच्छा सा नहीं लग रहा है। अगर इसके स्थान पर मैं ये कहूं कि मनीष आठ वर्ष का है, मनीष यहां पर मनीष के स्थान पर दूसरे वाक्य में मैं कहूं कि वह लखनऊ में रहता है और उसके माता पिता आगरा के रहने वाले हैं। अब यहां पर मैंने जो मैं और उसके शब्द का प्रयोग किया, ये आपके क्या हो जाएगा, सर्वनाम हो जाएगा। सर्वनाम में आप देख ही रहे हैं कि ये दो शब्दों से मिलकर बना है, एक शब्द है सर्व और एक शब्द है नाम। यानी इसका अर्थ जो निकलता है वो क्या निकलता है, इसका अर्थ ही निकलता है सबका नाम। यहां पर देखिएगा, मैंने आपको समझाने के उद्देश्य से सबके सर्वनाम के कितने प्रकार होते हैं, भेद कौन कौन से हैं। तो सर्वनाम के छह भेद होते हैं, जिनमें से पहला पुरुषवाचक सर्वनाम कहलाएगा, इसके बाद निश्चयवाचक सर्वनाम, फिर अनिश्चयवाचक सर्वनाम, फिर संबंधवाचक सर्वनाम, फिर प्रश्नवाचक सर्वनाम और फिर निजवाचक सर्वनाम। तो सर्वनाम के ये छह प्रकार होते हैं।
थोड़ा थोड़ा इनके बारे में जानेंगे सबके बारे में। तो देखिएगा, सबसे पहले अगर हम बात करते हैं सर्वनाम के छह प्रकारों की बात करते हैं, तो सबसे पहले मैं यहां पुरुषवाचक सर्वनाम की बात करूंगा। किसकी बात करूंगा? सबसे पहले मैं यहां पर पुरुषवाचक सर्वनाम की बात करूंगा। ठीक है, पुरुषवाचक सर्वनाम क्या होता है? तो देखिएगा, बड़े सिंपल से शब्दों में यहां पर लिखा हुआ है कि आपको कहा गया है कि पुरुषवाचक सर्वनाम के अंतर्गत जो पुरुषों यानी पुरुष या स्त्री के नाम के बदले आते हैं, किसी पुरुष के नाम के या किसी स्त्री के नाम के बदले जो हम प्रयोग करते हैं वो क्या होते हैं आपके पुरुषवाचक सर्वनाम, है ना। पुरुषवाचक सर्वनाम तीन प्रकार के होते हैं, जिनमें उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष और अन्य पुरुष को रखा जाता है। उदाहरण के लिए मैं और हम, ऐसे ही मैं और हमसे बनने वाले शब्द, मैंने, हमने, मेरा, हमारा, मुझे, मुझको, है ना, तुझे या फिर तुम्हें या तुम्हारा, ये सारे शब्द जो हैं ये आपके किसके अंतर्गत रखे जाते हैं? ये आपके पुरुषवाचक सर्वनाम के अंतर्गत रखे जाते हैं। क्लियर रहेगा। आगे की तरफ चलिएगा तो यहां पर दूसरा प्रकार निश्चयवाचक सर्वनाम है। ये क्या कहता है? ये कहता है निकट या दूर के व्यक्तियों या वस्तुओं का निश्चयात्मक संकेत, ठीक है, जिन शब्दों में व्यक्त होता है उन्हें निश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। मतलब जब आप किसी चीज के बारे में कंफर्मेशन व्यक्त करते हैं, जब आप निश्चित होते हैं कि ये चीज यही है, जैसे यह वह ये वे। उदाहरण, यह मेरी पुस्तक है। अगर मैं कहता हूं कि यह मेरी पुस्तक है तो मैं वहां पर उसके ऊपर निश्चय के साथ कह रहा हूं ना कि हां मुझे पता है कि ये मेरी पुस्तक है। ऐसे ही वह उनकी मेज है, तो यहां पर यह और वह ये आपके कैसे होंगे? निश्चयवाचक सर्वनाम होंगे। इसके अलावा संबंधवाचक सर्वनाम की बात करते हैं। संबंधवाचक सर्वनाम में क्या होगा? तो यहां पर है जिस सर्वनाम से किसी दूसरे सर्वनाम या संज्ञा से संबंध स्थापित किया जाए उसे संबंधवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे उदाहरण के लिए जो सो, ठीक है, या फिर जैसा वैसा। जैसे आपने सुना होगा कि जैसा करोगे वैसा भरोगे, या फिर आपने सुना होगा जो आया है सो जाएगा, जो करोगे सो भरोगे। तो ये जो सो या फिर जैसा वैसा, ये शब्द जो होते हैं इनको संबंधवाचक सर्वनाम कहा जाता है। आगे की तरफ चलते हैं, अगला सर्वनाम जो है, ठीक है, अच्छा यहां पर एक प्रकार आपका रह गया मुझे लग रहा है, अनिश्चयवाचक सर्वनाम नहीं दिखाई दे रहा मुझे, ठीक है, अनिश्चयवाचक सर्वनाम नहीं दिखाई दे रहा है। चलो एक बार यहां पर मैं इसी में जोड़ देता हूं, आप लोगों को अलग से उसमें पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। अनिश्चयवाचक सर्वनाम क्या होगा? तो देखो निश्चयवाचक सर्वनाम क्या कहता था? निश्चयवाचक सर्वनाम आपसे ये कहता था कि भैया आपके जब आप किसी चीज के ऊपर कंफर्मेशन दिखाते हैं, कंफर्मेशन दिखाते हैं कि हाँ भाई यहां पर ये जो चीज है ये मेरी चीज है तो मैं उसे निश्चयवाचक सर्वनाम कहता हूं। बस अनिश्चयवाचक सर्वनाम में क्या होता है, निश्चयवाचक सर्वनाम में आपको कंफर्म नहीं होता। जैसे मैं कहूं जैसे कोई है ना, ये जैसे आपने एक सेंटेंस कहा कि दरवाजे पर कोई है, अब दरवाजे पर कोई है लेकिन दरवाजे पर कौन है ये आपको नहीं पता, तो ये जो कोई शब्द है ये आपका कैसा सर्वनाम होगा, अनिश्चयवाचक सर्वनाम होगा। इसके अलावा यहां पर प्रश्नवाचक सर्वनाम आता है। प्रश्नवाचक सर्वनाम आपसे क्या कहता है, ये कहता है प्रश्न करने के लिए प्रयुक्त होने वाले सर्वनाम शब्दों को प्रश्नवाचक सर्वनाम कहा जाता है। उदाहरण के लिए कौन, क्या, कैसे, कहां, ये सारे शब्द। कौन आया था, है ना, क्या कह रहा था या क्या गिर पड़ा, तो यहां पर ये जो है ये आपके कैसे हैं, प्रश्नवाचक सर्वनाम कहलाएंगे। इसके अलावा यहां पर निजवाचक सर्वनाम आता है। निजवाचक सर्वनाम आपसे कहता है जो सर्वनाम तीनों पुरुषों, प्रथम, द्वितीय और तृतीय पुरुष में निजत्व का बोध कराए उसे निजवाचक सर्वनाम कहते हैं। मतलब अपने आप को व्यक्त करने के लिए आप जिस सर्वनाम शब्द का प्रयोग करते हैं उसको निजवाचक सर्वनाम में रखा जाएगा। उदाहरण के लिए यह कार्य मैं आप कर लूंगा, मैं कहूं यह कार्य मैं स्वयं कर लूंगा, यह कार्य मैं आप कर लूंगा, या क्या यह कार्य मैं अपने आप कर लूंगा, तो अपने आप, आप, स्वयं, ये सब कैसे सर्वनाम है, निजवाचक सर्वनाम। जैसे तुम अपने आप खा लेना या वह स्वयं गाड़ी चलाती है, तो यहां स्वयं, अपने आप और आप, ये तीनों शब्द आपके कैसे हो जाएंगे, निजवाचक सर्वनाम। आगे की तरफ चलते हैं। मेरे हिसाब से सर्वनाम टॉपिक आपको अच्छे से क्लियर हो चुका होगा। इनकी क्वेश्चन प्रैक्टिस भी आपकी चलती रहती है और सुबह 11 बजे आप लोगों की प्रैक्टिस सेट की क्लास चलती है, जहां पर इनसे जुड़े हुए क्वेश्चन को आप वहां पर प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो विशेषण की बात कर लेते हैं। विशेषण क्या है, विशेषण से क्या अर्थ लगाया जाएगा। तो यहां पर देखिएगा विशेषण की डेफिनेशन क्या है। तो यहां परिभाषा में कहा गया है संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बतलाने वाले शब्दों को ही विशेषण कहा जाता है। किसी संज्ञा शब्द की, किसी सर्वनाम शब्द की जो विशेषता बतलाता है उसी को आप विशेषण कहते हैं। जैसे यहां पर मैं कहूं मोटा लड़का हंस पड़ा, तो देखो यहां पर लड़का, लड़का क्या है, संज्ञा, और लड़का कैसा है, मोटा, तो मोटा शब्द यहां पर क्या हो जाएगा, विशेषण। यहां आपको याद रखना है कि भैया जब, क्योंकि हम देख रहे हैं लड़का शब्द जो है वो संज्ञा को व्यक्त कर रहा है और मैं लड़के को कैसा कह रहा हूं, मोटा कह रहा हूं, तो मोटा जो है वो यहां पर विशेषण कहलाएगा। इसके अलावा यहां पर देखिएगा visheshan ke prakar कौन कौन से होते हैं, तो चार प्रकार, सार्वनामिक विशेषण, गुणवाचक विशेषण, संख्यावाचक विशेषण और परिमाणवाचक विशेषण। ये चार प्रकार किसके होते हैं, विशेषण के। अच्छा एक और चीज देखिएगा, जैसे अभी यहां पर शब्द था मोटा लड़का, यहां पर शब्द था मोटा लड़का, तो देखिए लड़का यहां पर संज्ञा है, लड़का को विशेषता दी जा रही है, तो जिस शब्द को विशेषता दी जाती है उसे विशेष्य कहते हैं, और जिस शब्द से विशेषता दी गई उस शब्द को विशेषण कहते हैं। ये दोनों शब्द क्लियर रखिएगा। विशेष से क्या होता है? जिस शब्द से, जिस शब्द को विशेषता दी जा रही है, और विशेषण क्या होता है? जिस शब्द से विशेषता दी गई। ठीक है, आगे की तरफ चलते हैं, एक एक करके इनके बारे में जानेंगे। सबसे पहले सार्वनामिक विशेषण की बात करते हैं। सार्वनामिक विशेषण मतलब क्या हुआ कि जब आप विशेषण के रूप में सर्वनाम शब्दों का प्रयोग करते हैं, क्या? जब आप विशेषण के रूप में सर्वनाम शब्दों का प्रयोग करते हैं तो उन्हीं को सार्वनामिक विशेषण कहते हैं। ठीक है, जैसे उदाहरण के लिए अगर मैं आपसे कहता हूं कि वह लड़का मेरा भाई है, ठीक है, वह लड़का मेरा भाई है। अब मैंने क्या कहा, वह लड़का, मतलब कई सारे लड़के अगर खड़े हुए हैं तो उनमें से मैं कह रहा हूं वह, केवल लड़कों में वह लड़का मेरा भाई है, तो मैं उसकी विशेषता, वह शब्द जो है, है तो सर्वनाम, लेकिन इसका प्रयोग मैंने कैसे किया, तो मैंने इसका प्रयोग विशेषण की तरीके से किया, तो ये क्या हो जाएगा, सार्वनामिक पुस्तक, सार्वनामिक विशेषण। ठीक है, ये चीज आपको याद रखना है। इसके अलावा यहां पर देखिएगा दूसरा होता है गुणवाचक विशेषण, एग्जाम में बहुत पूछा जाता है। तो ये क्या कहता है, ये कहता है जो शब्द संज्ञा अथवा सर्वनाम के गुण धर्म, ठीक है, क्या गुण, गुणों को बताए, स्वभाव का बोध कराए, उन्हें गुणवाचक सर्वनाम कहते हैं। अब यहाँ पर गुणवाचक में बहुत से हो सकते हैं, काल बोधक, स्थान बोधक, रंग बोधक, दशा बोधक, गुण बोधक और आकार बोधक। ठीक है, इनमें देखो नया पुराना ताजा मौसमी प्राचीन, निचले बिचले ऊपरले, ठीक है, या फिर लाल पीला काला नीला बैंगनी हरा, या मोटा पतला युवा वृद्ध गीला सूखा, अच्छा भला बुरा कपटी झूठा सच्चा पापी, ये सब, या गोल चौकोर तिकोना लंबा चौड़ा, ये सारे शब्द इसमें शामिल किए जा सकते हैं। आप एक चीज पर गौर कीजिएगा, इसका पीडीएफ जो है, ये पीडीएफ मैं टेलीग्राम पर डालता हूं और आप टेलीग्राम को जाकर सर्च कर सकते हैं, और टेलीग्राम आपको मिलेगा GK GS by Kapil sir के नाम से, इसे आके सर्च कर लीजिएगा, वहां जुड़ जाइएगा तो आपको यूट्यूब की सारी पीडीएफ वहां पर प्रोवाइड हो जाएंगी। ठीक है, चलिए आगे देखिए संख्यावाचक विशेषण। संख्यावाचक विशेषण मतलब जब आप सर्वनाम, जब आप क्या करते हैं, संज्ञा अथवा सर्वनाम की संख्या का बोध कराते हैं तो उसे संख्यावाचक विशेषण कहते हैं। एक होता है निश्चित, एक होता है अनिश्चित। निश्चित इसमें आते हैं जैसे पूर्णांकवाचक, अपूर्णांकवाचक, क्रमवाचक, आवृत्तिवाचक, समुदायवाचक और प्रत्येक बोधक।
जैसे पूर्णवाचक में एक दो चार आठ, जैसे मैं कहूं एक लड़का, मैं कहूं दो भाई, मैं कहूं चार बहनें, ऐसे, या आधा पौन सवा डेढ़ अढ़ाई, ठीक है, तो ये भी आपके क्या होते हैं, अपूर्णांक वाचक होते हैं। पहला, दसवां, सौवां, चौथा, ये क्या बताता है, क्रम को बताता है। जैसे मैं कहूं उन लड़कों में चौथा लड़का, तो चौथा शब्द जो होगा वो कैसा हो जाएगा, क्रमवाचक हो जाएगा। तिगुना, चौगुना, सौगुना, ये आवृत्ति को बताता है, है ना, ये क्या बताता है, ये आवृत्ति को बताता है। या फिर चारों, आठों, तीनों, ये समुदाय यानी ग्रुप को बताता है। और प्रत्येक, प्रत्येक, एक एक, हर एक, ये आपके प्रत्येक बोधक को दर्शाता है। यहीं पर अनिश्चित संख्यावाचक में आप रख सकते हैं जैसे कुछ आदमी, मतलब आदमी तो है लेकिन कितने कंफर्म नहीं है। यहां पर कई लोग, तो कुछ हो गया, कई हो गया, या सब कुछ हो गया, ये आपके किसमें रखे जाते हैं, ये आपके अनिश्चित संख्यावाचक में रखे जाते हैं। इसके अलावा परिमाण बोधक विशेषण, ये आपके चौथा प्रकार होता है। और परिमाण बोधक विशेषण में क्या होता है कि जिन विशेषणों से संज्ञा अथवा सर्वनाम के परिमाण का बोध हो। परिमाण का मतलब क्या होता है, मात्रा से। इसमें निश्चित और अनिश्चित ये भी दो प्रकार का होता है। निश्चित का मतलब क्या है कि जैसे 10 किलो या 5 कुंटल, तो 10 किलो 5 कुंटल निश्चित मात्रा है। लेकिन मैं कहूं बहुत घी या थोड़ा दूध, तो बहुत और थोड़ा, ये इसमें आपके मात्रा को निश्चित नहीं किया सकता, तो ये अनिश्चित परिमाण बोधक होगा। ठीक है भाई, उम्मीद है सभी लोगों को टॉपिक अच्छे से समझ में आया होगा। इस श्रृंखला को, इस वीडियो की श्रृंखला को या हिंदी उत्सव सीरीज को चलाने के पीछे मेरा मेन मकसद ये है कि छोटी-छोटी वीडियो के माध्यम से छोटे-छोटे टॉपिक आपको पूरी थ्योरी के साथ यहां पर मैं आपको कवर कराऊं। और उसके अलावा प्रैक्टिस आप लोगों की चली रही है जिससे आपकी हिंदी की समग्र तैयारी हो सके और आने वाले प्रत्येक एग्जाम में आपको उसका लाभ प्राप्त हो सके। तो उम्मीद है वीडियो सभी लोगों को पसंद आई होगी। नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ दोबारा मुलाकात करेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।